आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, व इज़ और जब
सरफना।
फेर लाए हम इलैका आपकी तरफ, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, नफरन एक गिरोह, मिनल जिन्नी जिन्नों में से। नफरन कहते हैं लोगों का ग्रुप जिसमें कम अज कम दस लोग हों और उसमें सिर्फ मर्द हों। अब एक गिरोह आया था जिन्नों में से, यस्तमिऊन अल quran, जो गौर से सुन रहे थे quran. quran इनकी तारीफ कर रहा है इन जिन्नों की। ये जिन quran को गौर से सुन रहे थे। फलम्मा फिर जब हदरूहु वो हाजिर हुए आपके पास। हदरा कहते हैं दिल और दिमाग के साथ हुजूरी, पूरी यकसुई और तवज्जो के साथ हाजिरी, वाकई जो सुनने के लिए आया हो। फिर जब वो हाजिर हुए आपके पास, कौलू कहने लगे, अंसितु चुप हो जाओ, खामोश हो जाओ। एक तो इन्होंने मुकम्मल यकसुई के साथ quran को सुना, गौर से सुना और खामोशी के साथ सुना। तो इस तरह गौर से सुनने का नतीजा ये निकला कि इनके दिल में quran उतर गया। फलम्मा कुदिया, तो जब पढ़ लिया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी क़िरात को मुकम्मल कर लिया। वल्लौ फिर गए, इला कौमिहिम अपनी कौम की तरफ, मुंज़िरीन खबरदार करने वाले बनकर। quran को इतने गौर से सुना कि quran इनके दिल में भी उतर गया और इसके बाद दूसरों को बताने की फिक्र में ये मुब्तला हो गए। हम जाकर दूसरों को बताएं कि हम क्या सुनकर आए हैं, खबरदार करने वाले बन गए। अल्लाह ताला की मखलूक में दो मखलूक ऐसी हैं जिनको अल्लाह ने शरीयत का मुकल्लफ बनाया है, यानी उन पर शरीयत पर अमल करने की तकलीफ डाली है। दो मखलूक ऐसी हैं, एक जिन और दूसरे इंसान। जब अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा किया तो इंसानों की पैदाइश से पहले इस जमीन पर जिन आबाद थे और इनकी तरफ पैगंबर भी जिन्नों में से ही मबूस होते थे।
लेकिन जैसे ही फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसानों को पैदा किया तो चूंकि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, इसलिए अब नबूवत का सिलसिला फिर इंसानों में मुंतकिल कर दिया गया, ट्रांसफर कर दिया गया। अब जो पैगंबर इंसानों की हिदायत के लिए आ रहा था वही पैगंबर जिन्नों के लिए भी हुआ करते थे। जैसे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह हमारे लिए पैगंबर है ना, इसी तरह से जिन्नों के लिए भी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से quran सुनने का जिक्र जहां इस मकाम पर आया है, ऐसा दूसरा सूरह जिन में भी आएगा, इंशाअल्लाह आप आगे पढ़ेंगे सूरह जिन। लेकिन हम रिवायात को देखते हैं तो मालूम होता है तकरीबन छह मर्तबा मक्की दौर में ऐसा मौका आया कि जिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से quran सुन कर गए। अब कुछ रिवायात आपके सामने रखूंगी, इनमें थोड़ा सा इख्तलाफ महसूस होता है कि ये कौन से टाइम पे कब हुआ था, वो सिर्फ अलग अलग मौकों की वजह से, लेकिन सारी ही रिवायात ऑथेंटिक हैं कैसा हुआ था। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा के हमरा उकाज़ के बाजार जाने के इरादे से रवाना हुए। इन दिनों शैतानों को आसमानों की खबर मिलना बंद हो गई थी और इन पर अंगारे फेंके जाते। वो जमीन की तरफ लौटे और आपस में कहने लगे, ये क्या हो गया है, हमें आसमान की खबर मिलना बंद हो गई है और हम पर अंगारे फेंके जाते हैं। जरूर कोई बात वाक़े हुई है जिसकी वजह से हमें आसमान की खबर मिलना बंद हो गई है। अब यूं करो कि सारी जमीन के मशरिक और मगरिब में फिर कर देखो कि वो क्या नई बात वाक़े हुई है। इनमें से कुछ शैतान तिहामा यानी हिजाज की तरफ भी आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नखला में थे और उकाज़ के बाजार जाने का कसद रखते थे, यानी इरादा रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को नमाज फजर पढ़ा रहे थे। जब इन जिन्नों ने quran सुना तो इधर कान लगा दिए, फिर कहने लगे, ये वही चीज है जिसकी वजह से हम पर आसमान की खबर बंद कर दी गई है। फिर उस वक्त वो अपनी कौम की तरफ लौटे और कहने लगे, या कौमना इन्ना समिअना कुरआनन अजबा। और फिर आखिर में अहदा तक, और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह जिन नाजिल फरमाई। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिन्नों की गुफ्तगू आपको वही के जरिए मालूम हुई। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आमद को महसूस नहीं किया, आपको वही के जरिए बताया गया कि आपकी ये क़िरात सुनकर जिन गए हैं और वो अब अपनी कौम को डराने वाले बन गए हैं। एक और रिवायत आती है, सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि आप यकदम हमसे गायब हो गए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल गायब हो गए। हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहाड़ की वादियों और घाटियों में तलाश किया, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं मिले। हम समझे कि आपको जिन उड़ा ले गए हैं या किसी ने छुपके से मार डाला है। रात हमने बड़ी परेशानी में बसर की कि जब सुबह हुई तो देखा कि आप हिरा की तरफ से आ रहे हैं। हिरा पहाड़ था ना जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जाया करते, तो हिरा की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आ रहे थे। हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात को आप हमसे गायब हो गए, हमने आपको तलाश किया मगर आप ना मिले, तो रात हमने बड़ी परेशानी में गुजारी है, बहुत टेंशन में हमारी रात गुजरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे जिन्नों की तरफ से एक बुलाने वाला आया, मैं उसके साथ गया और जिन्नों को quran सुनाया। फिर वो हमको अपने साथ लेकर गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सहाबा कराम को लेकर गए और इनकी निशानियां और इनके आग के निशान हमें बताए। फिर जिन्नों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तोशे का मुतालबा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस जानवर की हर हड्डी जो अल्लाह के नाम पर काटा जाए तुम्हारी खुराक है, तुम्हारे हाथ में पड़ते ही वो गोश्त से पुर हो जाएगी, और हर ऊंट की मेंगनी तुम्हारे जानवरों की खुराक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हड्डी और मेंगनी से इस्तंजा मत करो, क्योंकि वो तुम्हारे भाई जिन्नों और उनके जानवरों की खुराक है। अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने वो रात जिस दिन जिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर गए थे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं था, लेकिन मुझे आरज़ू रही काश मैं आपके साथ होता, यानी मैं भी जाता वहां पे जाके देखता कि सब कुछ क्या हो रहा है। नीज़ एक और रिवायत में आता है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नों के आने की खबर एक दरख्त ने दी थी। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। ये दरख्त ने बताया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आपके पास जिन्नों का गिरोह आया है। तो जो रिवायत अभी आपने पढ़ी है हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुख्तलिफ अहादीस की किताब में मौजूद हैं। इनसे ये मालूम होता है कि जिन्नों की पहली हाजिरी का ये वाक़या जिसका जिक्र इस आयत में है वो वादी नखला में पेश आया था। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब आप अहले ताइफ से मायूस होकर मक्का वापस आ रहे थे, तो रास्ते में आपने वादी नखला में क़याम किया और वहाँ इशा या फजर या तहज्जुद की नमाज में आप quran की tilawat फरमा रहे थे और जिन्नों के गिरोह का वहाँ से गुजर हुआ और वो आपकी किरात सुनने के लिए वहाँ ठहर गए थे। इस मौके पर जिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नहीं आए थे और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आमद को महसूस किया था। बाद में अल्लाह ताला ने आपको बज़रिया वही इनके आने और quran सुनने की खबर दी थी। खैर, सीखने की बात यह है कि जिन्नों के इस गिरोह ने इस quran को सुना, बड़े गौर से सुना, उससे मुतासिर हुए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर और quran पर ईमान ले आए। इतना ज़्यादा इससे मुतासिर हुए कि जाकर अपनी कौम को भी डराने वाले बन गए। कौलू, उन्होंने कहा, या कौमना, ए हमारी कौम, इन्ना समिअना, बेशक हमने सुनी, हमने किताबन, एक किताब, मुराद quran है, हमने quran सुना है, उनजिला, उतारी गई, मिन बाद मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, मुसद्दिकन, तस्दीक करने वाली, लिमा, वास्ते उसके जो, बैन यदई, जो उससे पहले है, यहदी इलल हक, हिदायत देती है हक की तरफ, व इला तरीक़िम मुस्तकीम, और तरफ सीधे रास्ते के। ये quran हक की तरफ हिदायत देता है और सीधे रास्ते की तरफ हिदायत देता है। अब यहाँ जिन्नात हज़रत मूसा की किताब तौरात का तो जिक्र कर रहे हैं, लेकिन तौरात और quran के बीच में इंजील भी है, तो क्यों इन्होंने इंजील का जिक्र नहीं किया और इन्होंने तौरात का जिक्र किया? इसकी एक वजह मुफस्सिरीन ये बताते हैं, हज़रत ईसा पर जो इंजील नाजिल की गई उसमें वाज़ और नसीहतें थीं, हलाल और हराम से मुतल्लिक अहकाम बहुत कम थे। इंजील दर हकीकत तौरात की शरीयत की कंप्लीशन थी, तकमील थी। और ये भी वजह हो सकती है कि तौरात quran के साथ बहुत मुशाबे है, बहुत मिलती जुलती है। नीज़ खुद तौरात में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से मुतल्लिक जो पेशनगोई मज़कूर है उसके अल्फाज ये हैं, ए मूसा, मैं तेरी मानंद एक नबी भेजूंगा। हज़रत ईसा ने भी ये कहा कि मैं तौरात को बदलने नहीं आया, बल्कि मैं इसकी तकमील करने के लिए आया हूं। तो इस वजह से जिन्नात ने इंजील का नाम नहीं लिया और तौरात का नाम लिया। लेकिन इससे एक बड़ी अहम बात पता चलती है कि ये जिन quran से पहले जो तौरात थी उसको जानते थे और आसमान से उतरी हुई किताबों के बारे में जानते थे, जैसे ही उन्होंने quran सुना, इनको फौरन मालूम हो गया कि ये वही तालीम है जो पहले के अंबिया पर भी नाजिल होती रही हैं, लिहाजा ये फौरन ईमान लाए, जरा देर नहीं लगाई इन्होंने। अब एक रिवायत जो हम अभी पढ़ रहे थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ वालों को दावत और तबलीग करने गए थे और उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटला दिया, और ये सारी डिटेल्स हम सीरा में पढ़ भी चुके हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वापस आ रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये जिन्नों का गिरोह ईमान ले आया। एक कौम जिसको खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत इस्लाम देने गए तो वो ईमान नहीं लाए, और जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत डायरेक्टली देने नहीं गए थे वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। तो इससे बहुत अहम बात ये पता चलती है कि अगर आपकी कोशिश सच्ची है तो अल्लाह उस कोशिश को जरूर सराहेगा। हो सकता है कि जो आपसे डायरेक्ट सुन रहा हो आपकी बात उसको उतना फायदा ना पहुंचाए कि जो आपकी बात को इनडायरेक्ट सुनकर फायदा हासिल कर ले और वो किसी के ईमान लाने का सबब बन जाए, किसी की इस्लाह का सबब बन जाए। तो इखलास से दी गई दावत ज़ाया नहीं होती। अल्लाह ये देखता है कि आप किस नीयत से उस काम को कर रहे हैं, क्या आपकी कोशिश है। तो ये जिन्नात quran की रूह को पहचान गए, quran के मैसेज को पहचान गए, और अल्लाह ताला को इनका ये अमल इतना पसंद आया कि इसका जिक्र अल्लाह ताला ने quran में कर दिया। और ये सिर्फ खुद सुनकर बैठ नहीं गए बल्कि आगे अपनी कौम को भी बताया। फिर कहते हैं या कौमना, ए हमारी कौम, अजीबू, जवाब दो, दावत को कबूल करो, दाई अल्लाह, अल्लाह के दाई की। मुराद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये जिन अपनी तरफ नहीं बुला रहे बल्कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुला रहे हैं। व आमीनू, और ईमान ले आओ, बिही, साथ उसके। बिही की ज़मीर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जा रही है और quran पर भी जा रही है। तो इस quran पर, इस रसूल पर ईमान ले आओ। यगफिर लकुम, बख्श देगा तुम्हारे लिए, मिन ज़ुनूबिकुम, तुम्हारे गुनाहों में से। तुम्हें तुम्हारा ईमान लाने का फायदा ये मिलेगा कि अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा। व युजिरकुम, और पनाह देगा तुमको, मिन अज़ाबिन अलीम, दर्दनाक अज़ाब से।
तो ये ईमान का फ़ायदा है, गुनाहों की बख्शिश और दर्दनाक अजाब से पनाह। वैसे भी जिसकी गुनाह माफ हो जाएं तो वो अजाब अलीम से बच जाता है। वमल्ला, और जो ना युजिब जवाब दे, दाई अल्लाह अल्लाह के दाई को, फलैसा तो नहीं है, बिमुअजिज़िन आजिज़ करने वाला, फिल अर्दी ज़मीन में, वलैसा और नहीं लहू उसके लिए, मिन दून ही उसके सिवा, औलिया कोई हामी मददगार। अब जिन्नों का अंदाज कितना खूबसूरत है। ये कहते हैं अगर कोई नहीं मानेगा तो अल्लाह को ज़मीन में आजिज़ नहीं कर सकता, अल्लाह को नहीं हरा सकता कोई भी। उलाइका फी ज़लालिम मुबीन, यही लोग खुली गुमराही में हैं। जो अल्लाह का नाफरमान होगा वो अल्लाह से बच नहीं सकता, क्योंकि ये जिन आसमान की तरफ तो जा नहीं सकते थे। क्यों नहीं जा सकते थे? पूरी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई थी। जैसे ही जाते थे फरिश्ते उन्हें मार भगाते थे, लिहाजा अब जमीन में ही रहना है, तो जमीन से भी भागकर कहाँ जाएंगे, कोई और जगह तो है नहीं। फलैसा बिमुअजिज़िन फिल अर्द वलैसा लहू मिन दूनिही औलिया उलाइका फी ज़लालिम मुबीन। अवलम यरो, और क्या उन्होंने देखा नहीं, अन्न अल्लाह बेशक अल्लाह ताला, अल्लज़ी वो ज़ात है, खलक़ अस्समावाति वल अर्द जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को, वलम और नहीं यअया थका, बिखल्क़िहिन साथ उनकी तख्लीक के, बिक़ादिरिन कादिर है, अला इस बात पर, अन युहयियल मौता कि वो जिंदा करे मुर्दों को। भला क्यों नहीं, इन्नहु अला कुल्ली शैइन क़दीर बेशक वो हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। यहूद ने अल्लाह पर थक जाने का इल्ज़ाम लगाया था, तो यहाँ इस आयत में ये बताया जा रहा है कि अल्लाह की ज़ात थकने से, आराम करने से, सोने से पाक है। जो लोग ये ख्याल करते हैं वो अल्लाह ताला को अपने जैसी आजिज़ और मोहताज मखलूक समझते हैं, हालांकि किसी भी चीज़ से अल्लाह की मिसाल नहीं दी जा सकती। तो यहूद के इस अकीदे का रद इस आयत में मौजूद है। वो ये कहते थे कि अल्लाह ने छह दिनों में ज़मीन और आसमान पैदा किए, फिर सातवें दिन आराम किया।
अल्लाह ताला कहते हैं अल्लाह नहीं थका साथ इनकी तख्लीक के। और ये आयत एक तरह से बाअस बादल मौत पर भी दलील है कि जो रब ये कायनात पहली दफा बनाने में नहीं थका, वो दोबारा मुर्दों को जिंदा करने में क्यों कर आजिज होगा। बला इन्नहु अला कुल्ली शैइन कदीर, क्यों नहीं, बेशक वो हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। वयौम, और जिस दिन, युअरदुल लज़ीना कफरू, पेश किए जाएंगे वो लोग जिन्होंने कुफर किया, अलन नार, आग पर। उस वक्त इनसे पूछा जाएगा, अलैसा हाज़ा बिल हक, क्या नहीं है ये हक? क़ालू, वो कहेंगे, बला, क्यों नहीं, व रब्बिना, कसम है हमारे रब की। क़ाला, फरमाया जाएगा, फज़ूकू, पस चखो, अल-अज़ाब, अज़ाब, बिमा कुंतुम तकफुरून, बवजह उसके जो थे तुम तुम कुफर करते। आज बहुत सारे लोग हक को नहीं मानते, लेकिन कल क़यामत के दिन इस ठोस हकीकत को तस्लीम कर लेंगे। फ़स्बिर, बस सब्र कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है क्योंकि मक्की दौर बहुत मुश्किल था, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से वापस मक्का गए थे तो हालात और मुश्किल हो गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र की तलकीन की जा रही है, फ़स्बिर, बस आप सब्र कीजिए। ताइफ के बाद एक एक दिन इतना मुश्किल हो गया था, इसी वजह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करनी पड़ी थी। लेकिन जब तक हिजरत का हुक्म नहीं आया था तब तक फ़स्बिर, सब्र कीजिए। कमा सबर, जैसा कि सब्र किया उलुल अज़मी, हिम्मत वालों ने, मिनर रुसुल, रसूलों में से। वैसे तो सभी अंबिया उलुल अज़्म होते हैं, लेकिन उर्फ आम में पांच अंबिया को उलुल अज़्म कहा गया। नंबर एक सैयदना नूह अलैहिस्सलाम, दूसरे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तीसरे सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, और चौथे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, और पांचवें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह ताला ने इनको मिसाल भी बताई, कमा सबर उलुल अज़्मी मिनर रुसुल, कि इंसान के सामने अगर मिसाल हो तो अमल करना आसान हो जाता है, अगरचे के काम मुश्किल भी हो। वला तस्ताजिल, और ना तुम जल्दी करो, लहुम, उनके लिए।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे या तो कुफ्फार मक्का ईमान ले आए या फिर अल्लाह इन पर अजाब नाजिल कर दे, जिसका ये हर वक्त मुतालबा करते रहते थे। तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि देखें, आपने सब्र करना है जैसा कि उलुल अज़म रसूलों ने किया। उन्होंने कितनी मुद्दत तक अपने मुखालफों की ईज़ा रसानियों पर सब्र किया। लिहाजा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मामले में जल्दी नहीं करना चाहिए, सब्र बर्दाश्त से काम लेना चाहिए। कअन्नहुम गोया कि वो यौमा जिस दिन यरोना वो देखेंगे, मा युअदून उसे जो वो वादा दिए जाते हैं। जैसे ही वो क़यामत के दिन को देख लेंगे, लम यलबसू नहीं वो ठहरेंगे, इल्ला मगर सायतन एक घड़ी, मिन नहारिन दिन में से। उनको ऐसा लगेगा ये अजाब इतना जल्दी क्यों आ गया, हम तो दुनिया में बस एक ही घड़ी ठहरे हैं कि अजाब आ गया। और ये इंसान की फितरत है कि मुसीबत की घड़ियां उसे तवील महसूस होती हैं, लेकिन ऐश और आराम के साल उसे चंद घड़ियां मालूम होते हैं। तो क़यामत का दिन इस कदर सख्त होगा कि इंसान को अपनी दुनियावी जिंदगी बिल्कुल एक लम्हे के बराबर महसूस होगी, एक सा के बराबर महसूस होगी। बला पैगाम पहुंचाना है, सिर्फ इतना सा कह दिया गया पहुंचाना है। बात बहुत मुख्तसर अंदाज में की गई, ये इसलिए कि जामे बात बहुत पुरअसर होती है। तो पैगाम पहुंचाना है। फहल तो नहीं, युहलकु हलाक की जाएगी, इल्लल कौमुल फासिकून मगर फासिक कौम। तो ये पहुंचा देना है, तो नहीं हलाक की जाएगी मगर फासिक कौम। फहल का एक तर्जुमा नाफिया भी किया गया और एक इस्तफहामिया भी किया गया है। नाफिया तर्जुमा किया जाए तो नहीं हलाक की जाएगी मगर फासिक कौम, और अगर इस्तफहामिया किया जाए तो क्या हलाक की जाएगी मगर या सिवाय फासिक कौम के? ये फासिक के अलावा भी कोई और हलाक किया जाएगा? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आखिरी हिस्से में तसल्ली दी जा रही कि जो मुशरिकीन मक्का आपको तंग किए जा रहे हैं वो ख़त्म कर दिए जाएंगे, हलाक कर दिए जाएंगे। तो हवामीम का इख्तिताम इस बात पर हो रहा है, फ़हल युहलकु इल्लल कौमुल फासिकून।
तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये लेसन मुकम्मल हुआ। tilawat सुनते हैं आयात की।
وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِم مُّنذِرِينَ. قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَىٰ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَىٰ طَرِيقٍ مُّسْتَقِيمٍ. يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ. يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ وَآمِنُوا بِهِ يَغْفِرْ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَآمِنُوا بِهِ يَغْفِرْ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. وَمَن لَّا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ वलम यअय बिखल्क़िहिन्न बिक़ादिरिन अला अन युहयियल मौता बला इन्नहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। वयौम युअरदुल्लज़ीन कफ़रू अलन नार अलैस हाज़ा बिल हक़ क़ालू बला व रब्बिना क़ाल फ़ज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकफ़ुरून। फ़स्बिर कमा सबर उलुल अज़्मि मिनर रुसुलि वला तस्तअजिल लहुम कअन्नहुम यौम यरौन मा युअदून लम यल्बसू इल्ला साअ लम यल्बसू इल्ला साअतम मिन नहार बलाग फ़हल युहलकु इल्लल क़ौमुल फ़ासिक़ून।
ठीक है जी, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।